नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको WhatsApp ki jankari देंगे कि आपका WhatsApp hack किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। दोस्तों, WhatsApp के ऊपर सभी लोगों को बहुत ही धोखे में रखा जाता है और ये आपको बताया जाता है कि आपका WhatsApp hack कर लीजिए या आप दूसरे के WhatsApp का डाटा चुरा लीजिए। और सभी लोग हमसे क्वेश्चन करते हैं या सभी लोगों को ये डाउट भी होता है कि क्या WhatsApp hack हो सकता है या नहीं हो सकता, क्योंकि सभी लोग आजकल WhatsApp चलाते हैं, WhatsApp पर उनका काफ़ी डाटा मौजूद रहता है और सभी लोग इस बात से डरते हैं कि कहीं उनका WhatsApp hack ना हो जाए। तो इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे क्योंकि चारों तरफ बहुत ही भ्रम फैला हुआ है। तो दोस्तों, आपने यूट्यूब पर भी बहुत सारी वीडियोज़ देखी होगी जिसमें आपको तरह तरह के तरीके बताए जाते हैं WhatsApp hack करने का, डाटा चुराने का, एक्स वाई जेड, बहुत सारे तरीके। तो उन्हीं में से मैं आपको कुछ तरीके बताता हूँ। ठीक है, आपको सबसे पहले बताया जाता है कि आप WhatsApp को ओपन कर लीजिए। देखिए, WhatsApp इस तरह से ओपन कर लिया, उसके बाद आपको बोला जाता है कि आप इन तीन लाइनों पे क्लिक कर लीजिए। ठीक है, तीन लाइनों पे जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन बताया जाता है WhatsApp वेब। तो यहाँ पर आपको WhatsApp वेब का एक ऑप्शन दिखाया जाता है और इस ऑप्शन पे जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन आता है स्कैन करने का। ठीक है, यहाँ पर आपको एक क्यूआर कोड स्कैन करना होता है और उसके बाद आपसे बताया जाता है कि आपका जो WhatsApp है वो हैक हो गया या दूसरे फ़ोन में आप हैक कर लीजिए। इस तरह से हैकिंग ट्रिक है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि WhatsApp का ही एक फ़ीचर है जिसे हैकिंग ट्रिक बताकर लोग आपको झूठ बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर कोई आपका WhatsApp hack नहीं हो रहा, यहाँ पर खुद ही आपको परमिशन देनी पड़ेगी। जब देखिए यहाँ पर आप क्यूआर कोड करेंगे तो यहाँ पर आपसे परमिशन मांगी जाएगी और जब तक आप परमिशन नहीं देंगे तो हैक होने का सवाल ही नहीं है या डाटा आपका दूसरी तरफ जाने का सवाल ही नहीं है। अब ये क्यों है ऐसा, इसके अंदर फीचर क्यों है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, ये WhatsApp ने ही एक फ़ीचर दिया है आपके लिए। मान लीजिए आपके फ़ोन में कभी कोई दिक्कत आ जाती है या स्क्रीन में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, आपको दिखता नहीं है अपनी फ़ोन की स्क्रीन में, तो आप अपने WhatsApp को दूसरे फ़ोन में चला सकते हैं। इसलिए ये फीचर WhatsApp ने खुद ही दिया है, जिसे हैकिंग ट्रिक बताकर यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो बनाई जाती हैं। ठीक है, और हम भी ये सोचते हैं कि दूसरे का WhatsApp hack हो सकता है तो हमारा भी WhatsApp hack हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर तो परमिशन देनी पड़ेगी। हैकिंग क्या होता है ये भी हम समझ लेते हैं। हैकिंग में बैकग्राउंड में ही आपका डाटा चोरी हो जाता है, आपको तो खबर भी नहीं होगी, भनक भी नहीं लगेगी और आपका डाटा ऑनलाइन ही चोरी हो जाता है। जैसे कि आपने साइबर क्राइम और ऑनलाइन धोखाधड़ी के केसेस बहुत सुने होंगे। तो लेकिन यहाँ पर तो आपसे खुद परमिशन मांगी जाएगी। जब तक आप ये क्यूआर कोड स्कैन नहीं करेंगे, परमिशन नहीं देंगे, जब तक आपका WhatsApp दूसरे फ़ोन में या आपके खुद के दूसरे फ़ोन में भी आप नहीं चला पाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर अब आएगा एक स्कैनर। यही वो स्कैनर है जहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करना पड़ता है। जब तक आप इसे नहीं करेंगे तब तक आप अपने फ़ोन के WhatsApp को अपने खुद के दूसरे WhatsApp पे फ़ोन में भी नहीं चला पाएंगे, तो बाकी के फ़ोन में तो आप सोचिए भी मत। ठीक है, तो एक तो ये तरीका होता है जो आपको दिखाया जाता है कि आप WhatsApp hack कर लीजिए, और दूसरा तरीका आपको क्या बताया जाता है कि आप प्ले स्टोर में चले जाइए और प्ले स्टोर से वहाँ से आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए कहा जाता है। जैसे कि बहुत सारी एप्लीकेशन है, जैसे WhatsApp क्लोन, WhatsApp वेब, ठीक है। तो चलिए हम आपको एक एप्लीकेशन जैसे दिखा देते हैं, WhatsApp, ठीक है। तो इस तरह की एप्लीकेशन आपको बताई जाती है। तो ये एप्लीकेशन जब आप इंस्टॉल कर लेते हैं तो क्यूआर कोड आपको उस एप्लीकेशन में मिलता है, जैसे कि ये क्यूआर कोड आपको दिखाई दे रहा है। अब ये क्यूआर कोड आपको अपने WhatsApp में स्कैन करना होता है, जैसे कि मैं आपको वीडियो के शुरू में दिखा रहा था एक स्कैनर, उसी स्कैनर से आप इस क्यूआर कोड को जब स्कैन करेंगे दूसरे फ़ोन से, तभी आपका WhatsApp दूसरे फ़ोन में चलेगा। उसके अलावा आपके WhatsApp को, आपके WhatsApp के डाटा को दूसरे फ़ोन में तो देखा जाना बिल्कुल नामुमकिन है दोस्तों। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ये WhatsApp के ही फीचर हैं जो आपकी मतलब सुरक्षा के लिए, आपकी सहूलियत के लिए आपको दिए गए हैं। यहाँ पर कोई भी हैकिंग नहीं हो रही। ये तो यूट्यूब में थोड़ा सा धोखा देने वाली बात होती है जो आपको इस फीचर को भी WhatsApp hack ट्रिक नाम देकर आपको बताया जाता है। तो WhatsApp का एक फ़ीचर है दोस्तों, जब तक आप इसको परमिशन नहीं देंगे तो आपका WhatsApp hack नहीं होगा। WhatsApp एक बहुत ही एक बड़ी एक सर्विस है, हर लोग इसको यूज़ करते हैं, बहुत पॉपुलर है, सभी लोगों का पर्सनल डाटा इस पे मौजूद है। तो दोस्तों इसे हैक करना तो सवाल ही नहीं होता। तो दोस्तों ये जानकारी मैं आपको देना चाहता था कि WhatsApp आपका हैक नहीं होता, जो आपको ट्रिक्स दिखाई जाती हैं वो WhatsApp का ही एक फ़ीचर है और आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।